जो हम प्रमिस्ट्री में बेसिक पढ़ते हैं नंबर एक पे जब हम देखते हैं नंबर एक पे आती है लाइफ लाइन नंबर दो पे आती है हेड लाइन नंबर तीन पे आती है हार्ट लाइन बैसे तो यह तीन ही लाइने हैं फिर सपोर्टिव लाइन आती है उनमें से कुछ important है जिनको हम बहुत बढ़िया तरीके से देखते हैं that is fate line लक लाइन भागया रिखा एक नंबर नंबर दो सूरे रिखा जिनको हम बहुत important स से देखते हैं भागे रेखा और सूरे रेखा में चोली दामन का साथ है एक दूसरे को कॉर्सपॉंड करकी एक दूसरे के साथ उनका समंध बनता है आज हम डील करेंगे उनमें से एक दो लाइन मैंने करवावी दिया है जैसे हेल्थ लाइन बुद्ध परबत से चलने वाली गुझा जो नीचे शुकर परबत के पास अके रुखती है की वार अंदर गूजाती है वो बुद्ध की रेखा होती है यह मैंने आपको करवा दिये और इसको हेल्थ लाइन भी बोलते है इसको लीवर लाइन भी दोलते हैं इसके तीन नाम है हेल्थ लाइन लीवर लाइन और बुद्ध की रेखा इसका जो लाइन है और फिर भी मैं अधर लाइन में इसका टॉटिक में नाम है सलेबस में आपको ऐसे आना है उसमें मैं आपको करवा रहा हूँ मैंने पहले आपको डिटेल में करवाया है आप खोड़ा सा इंट्रोड़क्शन दूँगा ये देखो ए लाइन है जो गुद्ध की असली रेखा है गुद्ध लाइन और मरक्री है कहीं तोड़ फोड़ नहीं है सीदी आ रही है ये गुद्ध लाइन है मरक्री की और ये बी और सी जो है ये बैड लाइन्स है मरक्री की ये B and C are bad lines of mercury ये देखो बुद्ध की रिखा इधर को आ रही है ये चंदर पर्बत पे आके रुक रही है चंदर पर्बत मंगल पर्बत को तोड़ी खोड़ी लाइन आ रही है और ये जो C लाइन है ये आ रही है आपकी ये मंगल के मैदान से होके राहू के एरिये में आके रुक रही है दोनों में बड़ा डिफरेंट है खेल देखिए ये राहू है राहू परभावित है हेल्थ की रिखा राहू परभावित नलोगेस्टिक प्रॉलम आपको इंटरस्टीन की प्रॉलम स्टमक की प्रॉलम और जब ये बुद्ध से आती है नर्वसनेस की प्रॉलम जब ये चंदर परबत पर आती है डिमेंशिया, भूलने की तक ब्रेन की शक्ति काहीन होना ये बताती है और हम कहते हैं कि आपके पास बुद्ध की रेखा ना हो तो अच्छा है लेकिन हिदी हो तो बहुत ही बढ़िया एक लास सीधी पाट प्रॉलम प्रॉलम होने चाहिए ये होगे बुद्ध की रेखा मैं थोड़ा पड़ भी देता हूँ इट स्टार्स रॉम दे सेंटर अफ दा लोवर पॉर्शन अफ दा पाम or near the mount of moon and runs upward towards the mount of mercury it could have been included in the major line also except that it is absent in the large number of hands it is also known by some other names that is line of health, line of liver or hepatic this line is very important indicator of state of health specially related to the digestive system क्यों डिजशन चाहिए है राहु के पास से होके गुजरती है if this line is clearly marked is straight and faultless not joined to the life line life line से नहीं ठूढ़ी हुदी है it indicates good health good memory good business acumen in this sense the line of mercury has remarkable resemblance to the astrological characteristics attributed to the virgo the virgo moon tricona sign of the mercury the planet virgo being the sixth house of kalfur shah is also a custodian of health and disease in general good line of mercury brings for the best mercurian quality he wrote this agree with other authors of the palmistry and suggest that this line actually starts from the mount of mercury and travel down to the palm as a man grow older if and when it touches the life line it may cause death hero's own personal life line is long चाहे lifeline बड़ी हो. In such a case, the line of health should be strongly marked in the head. इसलिए हम जब longevity देखते हैं तो line of health जो है, बुद्ध की जो रेखा है, इसको बड़े ध्यान से ही दिखना चाहिए. If it is weak, it only indicates weak constitution and not death. जो ज़ी तुटी फुटी है, कमजोर है इसका मॉनले, वो बोलता है कि इसका immune system ज्यादा अच्छा नहीं है बाकी death ये नहीं देती है It is best to be without this line at all यदि ये हाथ में ना हो तो बहुत अच्छा है In practical terms, if a line is there, it is bound to have some defect However, small, complete absence denotes a robust and the health healthy constitution It is absolutely imperative to closely examine the line of mercury for any kind of health problem When a line is twisted and irregular, it indicates biliousness and deliver complaints When the line is twisted and irregular, it indicates bilious complaints When formed a small piece, bad digestion When made up of small island and long tilbert nail danger to the lungs and chest If the line is the same but the nails are broad It indicates throat problem If this line is heavily marked and exists only between the head and the heart line It indicates brain fever This line should always be seen along the nails Life line defects and other health marks on the head I don't need to read it I don't want to read it I want to read it I want to read it हस्त्रेखा प्रवीना है, उसमें केवल इंट्रोडेक्शन मातर है, आपके एक्जाम में भी इंट्रोडेक्शन ही आएगी, अदर लाइन्स की, इनके इफेक्ट नहीं आएगे, लेकिन फिर भी आपका इंट्रस्ट मिनाने के लिए, मैंने एक-एक दो-दो पॉइंट इदर दे दिये हैं, तांके आप तो थोड़ा सा इनके इंट्रस्ट बढ़े, सलेवस के बाहर आई, लाइन ओव वायलेस्विया, वायलेस्विया, ये लाइन जो होती है, बुद्द परबत के, बुद्द की रेखा जो है, बुद्द परबत के अंदर से निकल के, हैल्थ लाइन के पैरवल चलती है, कई बार ये अकेली होती है, हैल्थ लाइन होती नहीं है, कई बार ऐसा होता है, कि ये बेवी होती है, गूमती फिर्थी चलती है, साम की तरह, कई बार ऐसा होता है, यह सीधी चलती है बहुत इसके लिए दो तरह के वेस्टन इस्टालोजी और इंडियन इस्टालोजी के जो स्कूल अब थॉर्ड हैं के दो डिफरेंट डिफरेंट इनके बारे में बोला गया है वो मैं दोनों आपको बताता हूं कुछ लोग ऐसा बोलते हैं कि यह लैसी विस्टनेस जो प्रॉपर्टीज होती हैं सेक्सुल प्रॉपर्टीज होती है परसन पैशन होता है जो सेक्स के बारे में उसके बारे में यह लाइन बहुती है कि इप उरिजिनेश फ्रॉं डा माॉंच बइनस यदि यह शुक्र के परपस से thought शुरू होती है और आपकी बुद रेखा के पेर्लॉल चलती हुई बंगल के परपद तक पहुंच आती है यह बुद के परपद तक पहुंच जाती है तो जैसे ये पहुँच रही है ये पहुँच रही है तो ये craving for the sex होती है इतनी craving होती है कि बंदा उसकी life भी short हो जाती है हम sex मैंने एक बोल सकते हैं उस बंदे को यदि ये baby है तो ये ऐसी जा रही है जैसे ये बी लाइन जा रही है ये बी लाइन जा रही है इट शोज drug addiction and indulgence ये तो ये जो नशे करते हैं लोग दवाई का नशा करते हैं injection लगाते हैं medicine का नशा करते हैं ये वो प्रेखा है जो हमें बताती है शुकर के परबस से चलती है और थोड़ा सीधी नहीं होती बींगी टेड़ी टेड़ी मेड़ी ये चलती है और ये बुद के परबस पे भी चले जाती है sometime मंगल के परबस पे रुख जाती है या चंदरवा के परबस के अंदर भी रुख जाती है ये intensity बताती है कि बंदा नशे करता है drug के नशे करता है injection लगाता है उसकी प्रवित्ती बताती है it is often confused with the line of mercury कई बार लोग इसको line of mercury समय लेते हैं लेकिन line of mercury कभी भी चंदरमा के परबत के अंदर को जाती हुई नहीं होती line of mercury टेड़ी होती है उसकी inclination towards mount of venus होती है कई बार वो चंदरमा के परबत की तरफ जाती हुई होती है कई बार वो बीनस के परबत की तरफ जाती होती है कई बार रास्ते में राहु के परबत में रुख जाती है कई बार मंगल के मैदान में रुख जाती है यह लेकिन जो लाइन ऑफ वायलास्ट सबया है यह जो स्कूर के परबद से स्टाड़ होती है। इन दोनों को सब्सक्राइब लिए आपको साहर ऐसे बॉटकी जूरुष होगी लोगे हम आपकी practice. They have also attributed different meaning to the line according to the modern research. According to the this view of the line shows sensitivity and allergies. Alcohol की allergy, किसी दवाई की allergy, किसी chemical की allergy, किसी food की allergy मी बजाती है यह line. जो आज की science है, वो modern science ही बोलती है, कि इससे यदि allergy है तो भी line of while SBI को study करना चाहिए. Next is line of intuition. यह सारी की common lines है, other lines है, supportive lines है, इनको किसी भी नाम से पुगारा जाता है, common lines, other lines, supportive lines, उन में एक intuitive line है. Intuitive line चंद्रमा की परबस से start होती है, बुद्ध के परबस तक जाती है. जब यह चंद्रमा के परबस से start होती है, बुद्ध के परबस तक जाती है, यह बहुत अच्छी होती है, आर्क मुआ होती है, आर्क की तरह इसका बना होता है, यह मंगर के scientist, अच्छे वक्ता, अच्छे writer, बहुत अच्छी qualities के साथ, उनके, उनमें कुछ अच्छी qualities होती है, कैसे this line would rarely be found on square or spatulate hand, ये conical hand में होती है, ये लंबे हाथों में, जो conical हाथ होते हैं, psychic हाथ होते हैं, उनमें होती है, square and spatulate hand में नहीं होती है, क्योंकि उनको intuitiveness जो है, कम होती है, जिनकी conical unglia होती हैं, उनमें intuitiveness जादा होती है, as this is more in tune with the conic and psychic hands. It is like a semi-circular segment laying on the mount of moon and short of connecting it to the mount of mercury. It is nearly in the same position as the line of mercury, but it distinguishes itself by its current formation. ये अपने आपको अलग कैसे दिखाती हैं, ये करवल हो जाती हैं आपके mount के उपर, but it is, it indicates a person keenly sensitive to his surrounding and influences. Such a person has an intuitional sense, intuitional feeling beyond reason for the logic, जिसको बात समझाना मुश्किल होता है, जिसमों पता होता है क्या हो रहा है, feeling of presentiment pertaining to the others, such people receive uncanny vibration from others and their judgment of the people or place or happening turns out to be true. ये कभी कहीं जाएं उस place के बारे में, उस इंसान के बारे में जिसको मिले हैं, उनके बारे में जो भी इनके ध्यान में आता है, वो बिलकुल true होता है, बिलकुल सही होता है, और ऐसे लोग intuitive-ness रखते हैं, बहुत ही अच्छी intuition होती है, बहुत ही अच्छी intuition होती है, बहुत ही बहुत बढ़िया तरीके से ध्यान लगाते हैं, फिलोसफर है तो बहुत अच्छा सोचता है, राइटर है तो बहुत अच्छा सोचता है, कोई astrologer है, तो astrology की knowledge के साथ साथ उसको कुछ ऐसा ग्यान भी होता है, beyond astrology, beyond astrology, अचानल उसके दिमाग में आता है और बोल देता है, और बाद में वो सच भी होता है, तो यह जो चीज़े हैं, यह intuitive line जो इसके हाथ में होती है, वो they are sensitive people, और उनके बारे में देखा गया है, from others they judge, the people, place, and happening turns out to be true, if one is conscious, or if one cannot develop its attribution otherwise, it can also fade away with our time, यदि यह इस horoscope में, जिसके हाथ में यह line होती है, यदि वो साधना नहीं करता, यदि वो yoga नहीं करता, यदि वो meditation नहीं करता, यदि वो इसको और अगे बनाने की कोशिश नहीं करता, material word में आ जाता है, तो ये लाइन धीरे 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 फेड होती चले जाती है और खतम भी हो जाती है तो इसकी लाइन ये टुटी फुटी होती है उसमें पूरी पावर आफ इंटूशन का होना मुश्किल होता है ता ग्रिडल आउफ बीनस ये ग्रिडल आउफ बीनस मैंने आपको समझाने के लिए बनाया है जो हमारा जॉइंट है लिटल फिंगर का और रिंग फिंगर का जो जॉइंट है इस जॉइंट के अंदर से ये रेखार निकलती है और जो जॉइंट है हमारा इंडेक्स फिंगर का और मिडल फिंगर का उसका जो जॉइंट है वहाँ पर आके ख़तर होती है दो तरह की ग्रिडल होते हैं कई बार ये डवल ग्रिडल भी होता है कई बार ये सिंगल ग्रिडल भी होता है कई बार ये ग्रिडल लाइन जो है पूरी की पूरी बनी होती है पूरी की पूरी फिल्कु क्लीर होती है और कई वार ऐसे बीच में टूटी-फूटी भी होती है जैसे A भाग मैंने दिखाया है पूरी का पूरा बना हुआ है और जो B भाग है बीच में से टूटा हुआ है कम्प्लीट ग्रीड़ ऑफ वीनस ये भाग है ब्रोकन ग्रीड़ ऑवीनस भी भाग है अग्रीड़ ऑवीनस के बारे में आपको जाते हैं इस सेमी सर्कूलय लाइप that starts from between the finger of the Jupiter and Saturn and ends between the finger of Sun and the Mercury. It should not be mistaken for a second heart line as the heart line ends on the percussions. ये heart line को नहीं समझना चाहिए. Heart line जाके बुद्ध परबत के नीचे जाके end में, heart के, percussion में, heart के end में खत्म होती है. जहां heart का end होता है. और ये जो griddle of Venus है, ये सूरे और शनी की उंगली से शुरू करके बुद्ध की और सूरे की उंगली के बीच में शुरू होती है. ये जुप्टर और सन की उंगली से शुरू होके बुद्ध और सुरे की उगली के बीच में जो जोईट है वहां पे खतम होती है इसलिए इसका ध्यान गिर्टल और विनस की तरफ से इस तरह से देखते हैं कि यह उपर ही रहती है हार्ट लाइन से काफी उपर रहती है खुद्ध रहती हॉड्ड आट लाइव दो झा जोज पर वो च लयुझे अट लाइवी अश्यान देख से बंडिफो और जो फे घ्निजन से यह विंदा बी-बाराइन, ञshore मेंसे और वी स्मश्ण।, प्रॉफिजेंसी एंड डीवंच्री एंड डीरेंजमेंट आफ दा सेक्शुल फंक्शन्स जो पुराने इस्टावजर हैं वो इसको अक्सेसिव सेक्स की लाइन बोलते हैं और उसमें वो कहते हैं कि ऐसा इंसान किसी भी हद तक जा सकता है रिलेशन्स में यदि उसका हाथ रेप का है तो रेपिस्ट भी हो सकता है यदि वो एक्स्टा मेरिटल अफेर मेरीज लाइन दिखा रही है तो एक्स्टा मेरिटल अफेर में हो सकता है वो फ्लर्ट भी हो सकता है ऐसी ऐसी भावनाएं जो पहले स्टावजर हैं उन्होंने इस के बारे में दी हैं, in actual practice, this means, this meaning can be attributed to griddle of venus, if rest of the hand scores, ये griddle of venus उसमें से एक अंश है, उसमें से एक hint है, हमें दिया हुआ, कि यदि griddle of venus complete है, तो he can be a person of excessive sex, he can be a person who can be rapist, he can be a person who has extra marital affairs, he can be a person, जो opposite sex में बहुआ इंटर्स लेता है, और that person can be he or she, दोनों के लिए same है, लेकिन बहुत तभी है, at the same time, जो mount of venus है, उसके उपर बहुत सी लाइने हो, उसके उपर griddle बनी हो, mount of venus काफी उबरा हुआ हो, ब्रस्पती के उंगली कमजोर हो, ब्रस्पती का mount कमजोर हो, जो रोकने बाला है, वो कमजोर हो, otherwise ऐसी नहीं है, तो, if swollen and heavily red mount of venus, a dropping line of head, a lot of lines criss-crossing the hand, but whatever the kind of hand, it surely indicates an intense state of nervousness, and therefore, proneness to hysteria, यदि ऐसे बहुत ही जाए लाइने किसी के हाथ में, hysterical भी होता है, बन्दा, hysterical वो होता है, जिसकी desire for the sex पूरी नहीं होती, और वो किसी न किसी डंग से अपनी बिमारी को show करने की कोशिश करता है, subject passes, the griddle of venus are likely to indulge in self-abuse, ऐसे बन्दे self-abuse में बिश्वाश करते हैं, जैसे masturbation हो गया, drug addiction हो गयी, especially around the teen and the after, teen age में ऐसे लोग masturbate करते हैं, और self-abuse करते रहते हैं, ए ब्रोकन griddle of venus, जिसका griddle of venus तूटा हुआ हो, indicates nervous excitability, nervous excitement होती है बन्दे को, and the deep cut griddle indicates excessive side, उसकी nervous excitement की access कर देती है, यदि जो cut times में जादा है और deep हो, at the same time, if the physical side is strong or the animal heat is high, one actually commits excess, otherwise it is all in the mind. Kuro has written that when it is unbroken, it certainly gives the most unhappy tendency towards hysteria and despotency. Some palmist relates like this line to perversions, non-normative, deviant behavior in sexual matters. Many gays people have this line. This line can also be often found among us artists, musicians and writers, because it indicates a high degree of sensitivity and intellectual nature. It requires a very balanced judgment of chiromancy and the entire hand to give an accurate reading of this line for the individual. यदि इस line को देखने के बाद कभी भी विविश्यवानी करने से पहले, पूरे हाथ का माइना कीजिए, जब पूरा हाथ किसी एक तरफ को इशारा करता हो, यदि आपको लगता है कि चंदरमा की रेखा भी ब्रोकन है, नीचे को जा रही है, और ये ग्रिडल ओवीनस भी ब्रोकन है, तो हम बोलेंगे कि ये हिस्टीरिया है, आपको लगता है ग्रिडल ओवीनस कम्पलीट बढ़िया है, माउंट ओवीनस जो है उबरा हुआ है, फलफी है, उपर बहुत सी लाइने हैं, ग्रिल्स हैं, तो हम बोलेंगे कि ये बंदा फ्लर्ट है, इसको हमने देखना है, कई वर ऐसा होता है, कि यदि बुद्ध का पर्वत भी खराब होता है, तो बंदा आउट आउट आउदा मेरी जाके एक्स्टा मेरीटल रेलेशन्शिप को उन्जुआए करता है, लेकिन यदि ब्रस्पती का पर्वत है, तो ठीक रहता है, कुछ भी हो, जब ग्रिडल आउट वीनस ट्रॉंग है, तो दूसरा चीज़ें देखनी चाहिए, ऐसे पर्सन गेज हो सकते हैं, ऐसे यदि आदमी हैं तो गेज हो सकते हैं, तो इस वाद का हमें ध्यान रखना चाहिए, आँगा लाइन अब मैरेच, लाइन ऌब मैरेच पे हमने काफी डेटेळ में काम किया, इसल्योज लाइन Mai sıरेच पर्णजी की कोई जूरूरत नहीं है, आपको, अब आता है, लाइन ऋमैरेच के बाद आता है, अब लाइन अफ मार्ट, इसमें आता है, इसमें चीज़ पढ़ने बाली है, यह, this is a small segment of the line that starts from the percussion and cuts across the amount of mercury, this line is also called the line of affections or union or liaison, it does not necessarily show marriage, but it surely shows affection whether or not solomonide into the legal marriage. ये ऐसे relationship जिरूर बिताती है, चाहे उसमें शादी हो, सकी हो, चाहे ना सकी हो. Since the law and the custom in different countries and in different ages can be vastly different, if this line is well marked, long, free of defects, it shows strong lasting and attachment. Defects such as a break, island and cross on the line indicates trouble in marriage. If the line drops towards the heart line, it may indicate lessening of affection and the spouse may die early than the subject. Different lines indicate different affections. The line closer to the heart line indicates love affairs of youth. The higher the line towards the finger of mercury, the later affection is shown. Duration of the affections may be seen by the length of the line. If the line is altogether absent, it shows an incapacity of a person to feel deep affection. If there is a deeply marked short line running parallel to the main affection line, it indicates that a previous love affair has not completely been terminated. If a line of affections send a branch into the mount of sun and ends in a start, the subject will have an affection with some very brilliant famous person. If an influence line comes from the lower mount of Mars, it may indicate legal hassle in the marriage or divorce. In such a line comes from the mount of Venus. It indicates that a relative is causing disturbance in the marriage. If the line of affection is broken, it can indicate divorce or death of the pardon. But if the break is enclosed in a square, it means the affection will be restored. Small, fine line cutting the line of affection may indicate financial difficulty to the subject and health problem to the spouse. This line is often found in the hands of people who have remained bachelor all the life. Now, there is a line of Solomon, which I have studied in the line of Solomon. The ring of Saturn, which I have studied in the line of fate, the line of fate, which I have studied in the line of Mars. The line of Mars is very important. It is a very important thing that I would like to listen to. The line of Mars is very important. ये आपकी life line है. इसके अंदर जितनी भी lines आपूजिट से इसके पेरलर जाती है, वो lines आपमार्स और जोते हैं उसको, जाहे वो जितनी भी ज़्यादा जाती हैं. यदी जिए ज़्यादा होंगी, तो परसन अपोजिट सेक्स के से ज्यादा influence रहेगा और जब यह लाइन आगे तक जाती रहेंगी तो पूरी जिंदगी इंसान अपोजिट सेक्स के influence में रहेगा यह Mount of Venus पे होती है दूसरी है यह लाइन मास्की आ रही है लेकिन यहां से इसको एक तरफ हो गई है इसका क्या मतलब है इसका मतलब यह है कि जो साथी जिसके इंफुलेंस में इंसान चला आ रहा था जिसके साथ इंफुलेंस नहीं चली आ रही थी उससे वो दूर चला गया है दूर चला गया है इसका ये मतलब रहेगा ये पिक्चर नमबर तीन है लाइन प्रॉम दा लाइफ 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 ल गुज गई जो इसका मतलब है कि परसन जो है वो हाइली पैसोनेट परसन है और उसके साथ अपुलीड सेक्स के साथ काफी अटेच्मेंट रहती है उसकी अब यह चौती तस्वीर है sorting with the many branches ending at the mount of Mars यह बहुत सी branches के साथ start हुई और मंगल के mount के उपर आके इसका end हो गया यह बंदा बहुत जादा highly passionate परसन है एक ही समय में बहुत से लोगों से इसके relation रहते हैं लेकिन जैसे मंगल में आता है गुस्से के कारण इसके वो relation जो है खतम होते जाते हैं और इसको सामना करना पड़ता है लाइन नमबर फाइव है number of lines coming from the lower mount of Mars and mount of Venus but terminating within the triangle यह triangle को पार नहीं करती यह headline को पार नहीं करती इसके अंदर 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 ही रहती है यह बंदा nervous nature का होता है और worried रहता है बहुत worried रहता है for relations गुँश के अपने घर के हो सकते हैं बार के हो सकते हैं बच्चे हो सकते हैं भाई हो सकते हैं of the thumb, across the mount of Venus, and just cutting the life line. यह देखो, lower flange है, एक first flange है, यह second flange है, second flange से आई Venus के mount को चीरती हुई, और इसने आखे कार दिया, Venus के mount को कार दिया, ऐसे बंदे को सवार्थी बंदे से काफी जड़का लगता है, कोई ना कोई relation इसका ऐसा होता है, जो इसका दिल दुखाता है, इसको friendship में, love fair में, दोखा मिलता है, जिसकी बज़ा से, यह बहुत उदास रहता है, कई बार ऐसा होता है, कि इसको यह बहुत प्यार करता है, उसकी मिर्त्व हो जबती है, तब उदास रहता है, कई बार ऐसा होता है, वो बंदा जिसको यह बहुत प्यार करता है वो दोखा दे जाता है तब ऐसा होता है और आगे है लाल वाले हिस्से में रह गई तो इसका मतलब क्या हुआ आो हाल को पार मी किया फैड लाइन को टच निकिया ने वो लाइफ लाइन को पार नहीं कि अंदर नडर रह गया तो पिर तो मंगल की दखा के उन्दर हेड धो हमें क्रॉस करती है दिक अउसक्र जए टॉसक कर से फट लैं notions ना करें ने लेकिन बाईना को टॉस्ट साल फर्स्ट फ्लैंज, अंगूटे के फर्स्ट फ्लैंज से एक रिखा चली और बीनस के मौण को टच करती होई, चीरती होई, लाइफ लाइफ लाइज से बाहर रिखल गई, डीप लाइज कमिंग प्रॉम दा फर्स्ट फ्लैंज आप दा थम, cross the mount of venus and just cut the life line ऐसे बंदे की मृत्यू किसी तेज हत्यार से तेज धार के हत्यार से हो सकती है किसी metallic weapon से हो सकती है किसी accident से हो सकती है अब last में है यह line थोटा सा चांद की तरह की line है यह चांद की तरह की line ने life line को काड़ दिया है चांद की तरह की line ने life line को काड़ दिया है यह किसी भी जगा काड़ सकती है उपर नीचे जहां भी semi circle line just cross the life line यह बहुत dangerous है जहां पर चांद जैसी रेखा life line को काड़ रही हो उस उमर में बहुत ही सीरियस बिमारी इंसान को आती है और वो बिमारी मृत्यू का कारण बन सकती है चाहे लाइफ लाइफ लाइन जितनी मरजी लंबी हो तो उसके लिए मृत्यू होगी या नहीं होगी देखने के लिए हमें लाइफ लाइफ लाइन का सारा नहीं लेना है उ हेडलाइन देखनी है कहां रुक रही है, हाडलाइन कहां रुक रही है, उसमें कहां प्रॉलम आ रही है, यदि हाडलाइन में भी सेम जगा प्रॉलम है, हेडलाइन में भी सेम जगा प्रॉलम है, और फेडलाइन में भी सेम जगा प्रॉलम है, तो समझ लो उस समय मृत्यू आ इनसान को आ सकती है मृत्यू तुले कस्ट यह देती है मृत्यू तुले कस्ट तो उसके बाद जो हमारा आता है जो हमारी देखे हैं पिक्चर में जो है वो सारी कम्पलीट हो गई है अब कोई भी हमारे स्लेवस में आने बड़ी रेखा बाप नहीं बची है, एक मिन रुकी थोड़ा सा हस्त रेखा का थोड़ा सा हस्त रेखा का सिलेवस थोड़ा सा मैं आपको पढ़के सनाता हूँ, जो एक्जाम के लिए सिलेवस है rotation of chemistry scientific background आपने कर लिया है relevance of chemistry in modern time आपने कर लिया है force mix science personality trails कर लिये है limitation of chemistry कर लिया है duties of promised कर लिया है advantage of chemistry over other system and prediction कर लिया है two original divisions of palmistry कीरो कॉमी analysis of hand कीरो मैंसी analysis of lines दोनों आपके हो गए है basic rule which hand to be studied left और right हो गया है right time and place of the palm reading हो गया है instruments for the palm reading हो गया है method taking palm print अभी आज की डेट में तो हम lens से काम करते हैं या mobile से काम करते हैं लेकिन हमें ऐसा हो सकता है कि हाथ को नील लगागे जैसे प्राने जमाने में hand print लेते थे वो भी प्रशन में आ सकता है लेकिन यदि आप चाहोगे तो किसी उस दिन practical करा देंगे लेकिन हम ये बोलें कि आज की डेट में बड़ी डाज डैट mobile से फोटो कीचता है उसको बड़ी करता है देखता है जाज यादा हूँ उसको फोटो शॉप में ले जाता है वहाँ बड़ी करके देख लेता है या lens के साथ देख लेता है ये आपको इसका अंसर देना है fundamentals of palmistry में आएगा shapes, size, consistency, flexibility, skin, texture, color of the hand finger, thumb, mount, lines, nails ये आपने कर लिए अब आगया based on shapes elementary hands, care hands, speculate hands, philosophical hands conical hands, psychic hands, mix hands ये हमने कर लिए है और उसके बाद आता है based on size lengthwise, large hand, small hand, wide hand, broad hand, narrow hand ये हमने कर लिए है based on consistency, touch, flabby hand, soft hand, elastic hand, hard hand कर लिए है based on flexibility of bending, flexibility बाहर को bend करता हो, ये कर लिए है texture, fine skin, corus skin ये कर लिए है size of the fingers, long or short कर लिए है comparative length of the fingers of the palm, long finger and long palm कर लिए है long finger, short palm कर लिए है, short finger long palm कर लिए है, short finger and short palm कर लिए है setting of finger high or low या medium कर लिए है five types of finger, knuckles, joint होते हैं fingers के knuckles on fingers, smooth and knotty fingers कर लिए है spacing between the finger, inclination of the finger किसी और तरफ को जुका हुआ होना मतलो, flanges of the finger कर लिए है importance of the thumb, type of thumb and its analysis कर लिए है two flanges of the thumb, angle of opening हमने कर लिए है कि thumb ऊपर लगा है, नीचे लगा है, 90% कुलता है, 75% कुलता है, 110% कुलता है इसका क्या मतलब है कर लिए है study of the mounts, हर mount हमने touch कर लिए है अब जो इसका analysis of the hand जो है उसमें आते हैं, five principles life, heart line, head line, fate line, sun line कर लिए उसके बाद secondary lines, उसमें health line हो गई है line of love and marriage हो गया है, line of influence हो गया है line of intuition हो गया है, line of while as we are हो गया है griddle of venus हो गया है, ring of Solomon हो गया, ring of Saturn हो गया mystic cross, अब mystic cross इसमें था वो रह गया, मैं अभी करा देता हूँ, वो पता नहीं, slide कैसे हमारी उपर नीचे हो गई, mystic cross था मैं अभी आपको करा देता हूँ अजी बेज़ देना, slaybos अचा, अचा, ब्रेसलेट हो गया है, travel line हो गया है, lines of children, line of children in mystery cross में आज करा आपको, मेरे से कहीं रह गया है, बैचन, ring of Saturn है देखो, दा लाइन is similar to the ring of Solomon, but it is present on the mount of Saturn, instead of Jupiter, sometime it makes a perfect semi-circle, but often it is composed of a couple of lines which cross the mount of Saturn, there is a lack of continuity of the purpose and persistence in one direction in the subject having this marking, this result is in poor success or unstained growth in his undertakings, this line will will often be found in the hand of unsuccessful people, prisoners or cases of suicide, at best, it is an unfortunate marking to have in the hand, it turns the subject into the bad Saturn, who loses the balancing quality of the mount of the Saturn, Saturn का यदी जो यह ring होता है, Saturn का, यह आपने देखा होगा, यह ring of Saturn है, जिसके हाथ में होता है, वो अपने project को कभी पूरा नहीं कर पाता है, जो भी उसके project होते हैं, उसमें वो रास्ते में छोड़ देता है, उसके दिमाग में failure का डर रहता है, वो एक पच्छी personality को खो देता है, Saturn के discipline को खो देता है, Saturn के धहरे को खो देता है, यह अच्छा mount नहीं है, और यह आपका हो गया, अब आगया यह आगया आपका, यह देखो, mystic cross है, यह mystic cross headline और heart line के बीच में होता है, इसे lucky cross भी कहते हैं, जिसके भी एक cross हो, पूरी तरह से बंद, किसी एक तरफ से खुल हो, पूरी तरफ से बंद हो, heart line को जुड़ा, दोनों line के cross करते हो, heart line को और headline को जुड़ती हो, यह बहुत ही बढ़िया है, इसे lucky cross है, लेकिन इस से फैदा का कैसे होता है, यह इंसान बहुत ही कृश्माई इंसान होता है, जो चाहता है, वो करके हड़ता है, अपने जीवत में सफलता पाने के लिए बहुत मेनद करता है इसलिए इसको हर तरीके से सफलता मिलती है इसलिए इसको mystic cross बोलते हैं अब यह reset है जिसको हम तीन लाइने होती है इसमें यह तीन लाइने हाथ यहीं से शुरू होता है जो यह हाथ हाथ ऐसे मूडता है आपका यह आपने पढ़ा हुआ है आपको पहले पढ़ाया है कि आपके फस्ट लेक्चर में आया था कि जो बोन्स होती है मेटा कार्पस बोन्स होती है यह कार्पल बोन होती है जो आठ होती है नमबर में उनके ऐसे गोमने से और आपके गर्ब के समय में मुठी ऐसे जुकी हुई अंदर की तरफ जुकी हुई होने से ये निशान बढ़े होते हैं मेटा कार्पुस की वज़ा से बने होते हैं कार्पुल बॉन्स के जॉइंट की वज़ा से ये बने होते हैं तीन होती हैं, दो होती हैं, एक होती हैं, किसी के हाथ में एक, किसी के हाथ में दो, किसी के हाथ में तीन होती हैं, उस तरह का ही इसका बरनन होता है, अब लाइन आफ चिल्डरन, ये लाइन आफ चिल्डरन है, आपकी मेरिज लाइन के ऊपर को खड़ी हुई लाइन को अबार्शन होना जाता है जो लंबी लाइन है ये मेल बच्चे की होती है जो छोटी लाइन है ये लड़कियों की होती है ऐसा माना जाता है लेकिन आज की डेट में इसका कुछ मातब खतम हो गया है क्योंकि आज की तरफ आज की डेट में बच्चे का पैदा होना कब होना नह करते हैं इस लिए हम इस लायन के ऊपर वरुशा नहीं कर सकते हैं क्वाल्टीस ऑफ लाइन जिए जडीक्ट लएंज फिन लाइस ब्रॉड लाइन ऊइन जिए अर्म लाहिसर आइस आदमcry लाइफ-लाइन के बारे मेंसा यांकर या हाट लाइन की पूरी डिटेल दिया है हेड लाइन की पूरी डिटेल दिया है और इसके बाद आती है फेट लाइन की पूरी डिटेल दिया है मोडिफिकेशन अब फेट लाइन की पूरी डिटेल दिया है fate line rising from the life line भी बुला हुआ है आपको बताया है fate line rising from the wrist भी बताया हुआ है fate line rising from the mount of moon भी बताया हुआ है fate line rising from the middle of the palm भी बताया है multiple fate lines भी पढ़ाया है जब एक से ज़्यादा fate line होती है sign lines के बारे में आपको बताया है the line of success and brilliance modification of the sunline के बारे में बताया है आपको पूरा अब आगे part 2 आज़ता है परमिस्ट्री का advanced analysis of the lines difference between the main line and the secondary line आपको पता चल गया है analysis of the palm and the palm full of lines जो जिसमें बहुत ज़्यदा lines होती हैं को कैसे analysis करते हैं defects in the lines आपको पता है कि कौन-कौन से defect होते हैं repair of the lines कैसे होती है जिस line के parallel में कोई line आया जाती है वो repair कर देती है इसको defects वो होते हैं किसी line के उपर cross का आया ना किसी के line के उपर star का आया ना bubble का आया ना, island का आया ना वो defects होते हैं strength of the line वो होती है जो line stick हो, सीधी हो बिना किसी defect के हो, बिना किसी मार्क नाव जो जैसे क्पार आपकी लाइफ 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 टोड़ी-छोटी होती है उसके साथ दूसरी रिखा आती है। उसको लेके आगे तका जाती है तो आल्टरमेट लाइन बोलते हैं फिंगर प्रिंट लेने के विज़ पैटरन है वह हम देखते हैं और उसमें हमने आपको बताया है वर्लपूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर् le Chained 시면 सारा ही आपको क्राया हुआ है हाँ कुछ रहता है तो इह रहता है Trident क्या होता है डौपिंड अफशुट डौन्वर्ड लाइन्ड लाइन्स rising offshoot lines ये भी करा रही है और special notes on great triangle ये great triangle आपको करवानी है और quart angle कराने है आपको rare mark and their effects rare marks कौन कौन से होते हैं fish, lotus, ship, flag, wheel and temple ज़िए हाथ में हो तो उनका क्या मतलब होता है केबल ये चीज आपकी बाकी है आपकी फिंगर टिप्स के उपर जो मार्क होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं उनका क्या मतलब होता है आपके जो हाथ में फिश होती है उसका क्या मतलब होता है लोटस का क्या मतलब होता है फिश का शिप का क्या मतलब होता है फिल का क्या मतलब हम उपना एक सब्धुर्च करेंगे और हम करेंगे तन इसके बारे में जितना पड़ा के जितने आप को था है आना और इस इतना हो जायेगा कि आपको अच्छी तरह से आ जायेगा. फिर जो विशारद है ना इसका, पामिस्ट्री का विशारद है, उसमें परफेशन है, उसमें योगाज है, उसमें मैडिकल है, वो बहुत बड़ा सब्यक्ट है. तो यदि आपको ये बेस आता होगा, तब बड़ा सब्यक्ट आप समझ पाएंगे यदि इस basic को नहीं समझ पाएंगे तो बड़े subject को समझने में आपको दिक्कत होगी उस समय आपके पास ना समय होगा ना मेरे पास समय होगा कि पहले मैं पिछला basic कराऊं उसके बाद वो मैं आपको आगे लेके जाओ इसलिए मेरा अनुरूद है कि next lecture में मैं अपना syllabus पूरा कर दूँगा आगे वाले जो हमारे पास 5, 6, 7 जितने period भी बचेंगे उन सब के लिए हमने practice करनी है इतनी practice करनी है कि अकेले को मैं नाम लेके बलाऊं कि ये हाथ है जी बताओ इसके बारे में ये हाथ है इसके बारे में बताओ जितना आपने पढ़ा है आप उतना बता सको आपका बिशावदा के लिए base है ये ये basic है जो आपको बताया गया है next class में आपने master बनना इसके उसके बार को class नहीं होगी आपकी ये ही opportunity है इसलिए मेनत कीजिए kindly kindly मेनत कीजिए मेरा option रोज है आशा करता हूँ कि आप मेरी बात मनेंगे अगली बार syllabus कतम हो जाएगा उसके बार practice ठीक रहेगा जी सर kindly बताये मैं syllabus डाल देता हूँ आपका रहता हो आप मुझे बता देना ठीक है जी मैं syllabus डालूँगा आपके ग्रूप में ठीक है जी syllabus आपके ग्रूप में डालूँगा कई बर ऐसा होता है टीचर को ये ध्यान नहीं रहता कि इस बार पढ़ाया तक पिछली बार पढ़ाया था कोई subject मेरे से छूट गया हो मैं तोबारा भी करा दूँगा मैंने अपनी तरफ से सारी की सारी sportive lines के बारे में बताया अगली बार के topic में मैं बताऊंगा हाथ पर पाए जाने बारे चिन किन कौन से जैसे धन की मचली रेखा कमल का फूल स्मूद्री जहाज भील फ्लैग और मंदर जैसे चेंजर्ज हाथ पे होते हैं तो उनका क्या महत्व रहता है उसके बाद aggressive practice चलेगी इसलिए वीडियोज को ध्यान से देखिए बार बार सुनिए नहीं समझाता दुबारा repeat कीजिए ताके आप practice के समय में आपको problem ना है समझाने में problem ना है ये चीजें जो मैंने बताई हैं आपके context होनी चाहिए आपके एकदम दिमाग में ready रखना की तरह होनी चाहिए तभी इसका फाइदा है Thank you very much आपके लगा सुनिए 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 आपके लगा legacy करते सकट होनी आपके लगा सरा here समझाने छ writes 25 आपके लिए आपके लगाume को आपके लगе